अकोला में जन सत्याग्रह संगठन द्वारा मदद वाहन घूम रही है, जो नागरिकों से आह्वान कर रही है कि सांगली, सातारा, कोल्हापुर यहाँ के पूरग्रस्तों की मदद करें, क्योंकि वहाँ भारी मात्रा में बाढ़ आने से आम इंसान का जीवन पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। इसी के चलते अकोला में राज्य के मुख्यमंत्री इनका दौरा स्थगित करना पड़ा था। बाढ़ की परिस्थिति हद से ज्यादा खराब हो चुकी है। इसी को ध्यान में रखकर अकोला के जन सत्याग्रह संगठन ने सांगली, सातारा, कोल्हापुर के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं से वहां की परिस्थिति का पता करने की कोशिश की और उन्हें मालूम हुआ कि वहां के हालात बहुत ज़्यादा खराब है। उन्हें बिस्तर, चटाई और ब्लैंकेट की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि उनका यह सब कुछ खो चुका है। यह उनकी ज़रूरत देखकर जन सत्याग्रह संगठन ने अकोला में मदद की गुहार लगाते हुए शहर में वाहन घुमाने का फैसला किया। जन सत्याग्रह संगठन जनसंपर्क कार्यालय अकोटफेल से इस मुहिम को एक बच्चे द्वारा हरी झंडी दिखाकर शुरुआत की। यह मुहिम अब तक Akot Phal, railway station, Tilak road, Gandhi road, Mohammad Ali road, Mohammad Ali Chowk, Fateh Chowk, Itwara Bazar, Shivaji college, Dabki road में हो चुकी है। तिलक रोड के व्यापारियों ने अपनी दुकानों से नए कपड़े सांगली कोल्हापुर वालों के लिए दिए और संगठन की सराहना की। जन सत्याग्रह संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष आसिफ अहमद खान ने नागरिकों से आह्वान किया है कि वह सांगली कोल्हापुर पूरग्रस्तों की मदद बिस्तर चादर से लेकर जीवन में लगने वाली हर चीज भेंट देने के लिए सामने आए।
पानी का तूफान आया हुआ है, जिसमें आज वहाँ के लोगों को काफ़ी मदद की ज़रूरत है। हमारी वहाँ के कार्यकर्ताओं से बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमारे पास में आज कपड़े बहुत हो चुके हैं, लेकिन हमें हमारे बिस्तरों की ज़रूरत है। तो आपसे मैं सभी अकोला के नागरिकों से आह्वान करता हूँ कि वो सांगली कोल्हापुर वालों की चादर से, ब्लैंकेट से इससे मदद करें और जन सत्याग्रह संगठन की आपके इलाके में मदद वाहन आएंगी तो आप उसका दिल खोलकर मदद करें।
Bureau report, VCN news.